मत्यप्रदेश में बीजेपी को मिली बंपर जीत के पीछे सिर्फ लाड़ी बहना का असर नहीं है बल्कि पुर्षों के साथ युवा वोटर ने भी बढ़ चल कर भाजपा को वोट दिया है सिर्फ शहरी लाकों में नहीं बल्कि गाओं में भी बीजेपी के पक्ष में बढ़ चल कर वोटिंग हुई है विधान सबा चुनाओं में डाले गए वोट के प्रतीशत से साफ है कि मद्य प्रदेश के चुनाओं में बीजेपी हर वर्गों को साथने में सफल रही है प्रदेश में डोहजार अठारा के मुकाबले में बीजेपी को साथ फीजदी वोट ज्यादा महिलाओं के मिले हैं 36 साल से 50 साल की उमर वाले लोगों के वोट शेयर में भी सबसे ज्यादा उच्छाल आया है बीते चुनाओं के मुकाबले भाजपा को पुर्षों के भी चार फीजदी ज्यादा वोट हासिल हुए हैं पहले भाजपा को 40 फीजदी वोट मिले थे जो अब बढ़कर 44 फीजदी हो गये हैं भाजपा के पक्षमे महिलाओं के वोट शेयर की बात करें तो 2018 की तुलना में इसमें 7 फीजदी की वरद्दी हुए है और यहाँ इस बार बढ़कर 50 फीजदी हो गया है इसी तरीके से कॉंग्रेस के पक्षमे पुर्षों का वोट शेयर 2018 की तरह 41 फीजदी यानि की जस्का तस रहा है जबकि महिलाओं का वोट प्रतिशत 1 फीजदी कॉंग्रेस को जादा मिला है कुल मिलाकर कॉंग्रेस का महिलाओं वोट 40 फीजदी तक जा पहुचा है प्रदेश के विधानसाबा चुनाओं में नए वोटर ने भी बीजेपी के समर्थन में वोट डाला है भाजपा को नए वोटर का 4 फीजदी वोट शेयर हासिल हुआ है जबकि कॉंग्रेस को नए वोटर का कोई शेयर बड़ा हुआ नहीं मिला बीते चुनाओं की बात करें तो कॉंग्रेस को 18 से 25 साल उमर के वोटर का 42 फीजदी वोट शेयर हासिल हुआ था जो इस बार भी वैसा ही है वहीं BJP को 18 साल से 25 साल की उम्र के वोटर का 4 फीज़ी जादा वोट हासिल हुआ है इस बार BJP को 44 फीज़ी युवा वोट हासिल हुए है 26 से 35 में 5 फीज़ी की बड़ोतरी हुई है और यहां 47 फीज़ी रहा है 36 से 50 साल उम्र के वोट शेयर की बात करें तो इसमें भी 9 फीज़ी की बड़ोतरी हुई है और इसका प्रतीशत 50 फीज़ी रहा है 51 से 60 साल की उम्र के वोटर के वोट में भी वरद्दी देखी गई है इस उम्र के 3% जादा लोगों ने अपने वोट का इस्तेमाल कर भाजपा को जिताया है इस तरीके से भाजपा को 47% वोट मिले है 60 से जादा उम्र वाले बुजुर्गों ने भी भाजपा के पक्च में बढ़ चड़ कर वोटिंग की है इस उम्र के लोगों ने इस बार 3% जादा वोट भाजपा के पक्च में किया और यह आकड़ा 46% तक जा पहुँचा इस बार बहुजन समाज पार्टी और गौणवाना गरतन पार्टी को भी वोट शेयर में फायदा मिलता हुआ नसर आ रहा है 2018 की तुलना में इन दोनों पार्टी के वोट प्रतीशत में 2% का इजाफा देखा गया है ग्राफिक्स के जरिये यदि वोट शेयर के ट्रेक रिकॉर्ड पर नज़र डालें तो भाजपा को 2018 के मुकाबले 4% पुर्षों का वोट शेयर जादा मिला है और इसी तरीके से 7% वोट शेयर मैलाओं का भी बड़ा मिला है कॉंग्रेस की बात करें तो 2018 के मुकाबले 1% जादा वोट शेयर मैलाओं को कॉंग्रेस का मिला जबकि 41% वोट शेयर कॉंग्रेस का वैसा का वैसा ही रहा इसी तरीके से ग्रामिड एलाकों में भी बीजेपी को फायदा मिलता हुआ नजर आया बीजेपी के पक्ष में ग्रामिड वोट शेयर 2018 की तुलना में 6 फीज दी पढ़कर 46 फीज दी हो गया बोपास से अनुराक्षिवास्तव की रिपोर्ट